हेलो दोस्तों, आज मैं एक और बढ़िया सी रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे आप हरी मिर्च का सालन भी बोल सकते हैं या सब्जी, मिर्च का ठेचा, अचार जो चाहें, बहुत जल्दी बन जाता है और रोटी पूरी या पराठे के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगता है। शुरू करते हैं आज की रेसिपी। इसके लिए पहले हम बनाएंगे एक मसाला। गरम पैन में हम डाल देते हैं एक चम्मच साबुत Saunf, आधा चम्मच Methi दाना, आधा चम्मच Ajwain, आधा चम्मच ही साबुत धनिया, एक चम्मच Rai. इन सभी को हमें मीडियम फ्लेम पर ड्राई रोस्ट करना है। वैसे तो आप इसमें ड्राई मसाला ऐसे भी डाल सकते हैं, लेकिन ऐसे ड्राई रोस्ट करके टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। इन सभी चीज़ों को भुनने में केवल दो से तीन मिनट का ही समय लगता है। इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है। इन सभी को हमें बिल्कुल ठंडा करके ही मिक्सी में पीसना है। मसाले बिल्कुल ठंडे हुए हैं, मिक्सी के जार में डाल देते हैं और कोर्सली ग्राइंड कर लेते हैं। बस ऐसे ही मोटा मोटा सा हमें मसाला चाहिए। अब इस मसाला मिर्ची में हम डालेंगे ये मूंगफली। ये मूंगफली आधा कप है। इनको भी बस खरल में डालकर मोटा मोटा सा क्रश कर लेंगे। ये मैंने रोस्टेड वाली ही मूंगफली ली हैं। वैसे तो हम इन्हें मिक्सी में भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इनको मिक्सी में इसलिए नहीं ग्राइंड किया है कि ये इतनी इतनी दरदरी नहीं हो पाएंगी। अब बनाते हैं मिर्ची का सालन या ठेचा, कुछ भी बोल सकते हैं। ये मैंने 250 ग्राम बड़ी वाली हरी मिर्च ली है। इसको मैंने पानी से धोकर कपड़े से पोंछ लिया है ताकि इसमें पानी वगैरह ना रहे। अब इनकी डंडियों को अलग करके मोटा मोटा कट कर लेते हैं। सभी मिर्चें कट कर ली हैं। अब एक गरम कढ़ाई में दो से तीन चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। तेल के गर्म होने पर हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ टी Hing और तुरंत ही पंद्रह से बीस लहसुन भी डाल देंगे और लहसुन को थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसमें कट की हुई सभी हरी मिर्चें भी डाल देंगे और दो मिनट तक ऑयल में ही भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार काला नमक और मिक्स करेंगे। ढककर पाँच मिनट तक पकाएंगे। गैस की फ्लेम हमें बिल्कुल स्लो रखनी है। पाँच मिनट बाद लिड हटाकर देखेंगे, मिर्च थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है। इसमें हम डाल देंगे ग्राइंड किया हुआ सारा मसाला और सबको एक बार मिक्स कर देंगे। मसाला डालने के बाद हमें इन मिर्चों को थोड़ा सा कूटना है, तो लकड़ी की मूठ से मैं इसे थोड़ा कूट रही हूँ। आप किसी भी ग्लास या कटोरी से इसे कूट सकते हैं। गैस की फ्लेम को हमें अभी बिल्कुल स्लो रखना है। मसाले इसमें मैंने 250 ग्राम मिर्च के हिसाब से ही से ही मेज़रमेंट करके लिए हैं। बस ऐसे ही थोड़ा मोटा सा कूट लेना है। इसमें अब मैं डाल दूंगी क्रश की हुई मूंगफली और हम मिक्स करेंगे। मूंगफली आप इसमें स्किप भी कर सकते हैं।
बस ये डालकर मिर्ची का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। इसमें मैं डाल दूँगी तीन से चार चम्मच दही। दही डालने से इसमें थोड़ा खट्टापन भी आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच Red chilli powder, एक चम्मच ही वाइट विनेगर लिया है ये ये भी डाल देते हैं और इसको अच्छे से भूनेंगे। तकरीबन पाँच मिनट तक हमें इसे भूनना है। ये इंस्टेंट मिर्ची का सालन है। हम इसे पंद्रह से बीस दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। मैं इसको सर्व भी कर लेती हूँ। आप देखिए कि ये कितनी टेम्पटिंग लग रही हैं। आप इसे रोटी, पराठे या चावल के साथ भी ये मिर्ची का सालन बहुत टेस्टी लगता है, ले सकते हैं। फ्रेंड्स, आप मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए। और अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। रेसिपी देखने के लिए धन्यवाद।